अक्सर हमारे मन में सवाल उठता है कि क्या हम अपने सामान को कम पैसों में एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। Indian railway आपको ये सुविधा उपलब्ध कराता है। अब कईयों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि सामान को भेजने के लिए तो आपको भी train में ट्रैवल करना पड़ेगा और फिर train की टिकट पर पैसे खर्च करके बात तो बराबर ही हो जानी है, क्यों? तो दोस्तों घबराइए मत, आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने घर के सामान को यानी household goods को train से ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं, वो भी कम पैसे खर्च करके। लेकिन उससे पहले जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन दबा दें, जिससे कि आप हमारे video को सबसे पहले देख सकें। यूं तो घर के सामानों को ट्रांसपोर्ट करने के लिए सबसे better option packers and movers ही है, लेकिन बहुतों को इनकी सर्विस महंगी लगती है और वो एक सस्ता विकल्प ढूंढते हैं और इसके लिए सबसे अच्छा और सस्ता option Indian railway है। आप बहुत ही आसानी से बिना ट्रैवल किए अपने सामान को train से कहीं भी भेज सकते हैं। तो चलिए जानते हैं इसकी पूरी प्रक्रिया। अगर आप अपना लगेज train से ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले उन्हें अच्छे से पैक कर लें। जी हाँ, पैकिंग इस पूरे process का सबसे इम्पॉर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि रेलवे आपके सामान के टूटने फूटने की जिम्मेदारी नहीं लेता। पैक किए हुए सामान को आपको रेलवे स्टेशन ले जाना होगा। वहाँ सारे सामानों का वेट पार्सल ऑफिस में ऑफिसर द्वारा किया जाएगा, क्योंकि लगेज का वेट ही ट्रांसपोर्टेशन Charges तय करेगा। अब ये process ज़्यादा महंगा नहीं है तो आपको पैसे की चिंता करने की ज़रूरत नहीं। फिर भी अगर हम आपको एक एस्टिमेट दें तो 30 केजी के सामान को ट्रांसपोर्ट करने में आपको लगभग दो सौ साठ रुपये लगेंगे। मगर डिस्टेंस के अकॉर्डिंग Charges वेरी करते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखें। पूरे सामानों का वेट करने के बाद आपको कुछ फॉर्म्स फिलअप करने पड़ेंगे। पार्सल ऑफिस में आपको तीन फॉर्म्स भरने पड़ेंगे, जैसे forwarding note, GST form, annexure B form, और साथ ही अपने आधार कार्ड की जेरोक्स कॉपी देनी पड़ेगी। फॉरवर्डिंग नोट में आपको अपना नाम, डेस्टिनेशन एड्रेस और फ़ोन नंबर भरकर सिग्नेचर कर देना है। बाकी की फॉर्मेलिटीज पार्सल ऑफिस के ऑफिसर्स करेंगे।
फिर आपका सामान पार्सल ऑफिस में जमा हो जाएगा और आपको एक बिल्टी नोट मिलेगा। इस बिल्टी नोट में आपके सामान के वेट से लेकर टोटल ट्रांसपोर्ट Charges और आपका नाम एंड एड्रेस सब कुछ मेंशन होगा। इसकी टोटल फोर कॉपीज होती है, जिसमें से एक कॉपी आपको मिलती है, एक रिकॉर्ड के लिए रखी जाती है, एक गार्ड को मिलती है जिसे देखकर फिर आपको आपका सामान डेस्टिनेशन में वापस मिलेगा और एक कॉपी अकाउंट्स डिपार्टमेंट को मिलती है। इसके बाद आप चाहे तो वहां रहकर अपने सामान को लोड करवा सकते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि जिस दिन आपने फॉर्म भरा उसी दिन आपका सामान पार्सल भी हो जाए। इस पूरे process में दो से तीन दिन लग जाते हैं और आपके बिल्टी में ये मेंशन होगा कि आपका सामान किस train से जाएगा और कब। फिर आप डेस्टिनेशन पर बिल्टी के साथ अपने पार्सल को रिसीव करने पहुंच जाइए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका सामान डेस्टिनेशन लोकेशन के पार्सल ऑफिस में चला जाएगा, जहां प्रति घंटे के हिसाब से Charges भी बढ़ता रहेगा। लेकिन इसके लिए आपको 24 घंटे का समय मिलेगा। अपने बिल्टी नोट से मैच करके अपना सारा लगेज वहां से रिसीव कर ले। ध्यान रखें कि आपका सारा सामान सुरक्षित है, क्योंकि अक्सर गुड्स train से ट्रांसपोर्ट करने में कुछ चीज़ें इधर-उधर हो जाती है और रेलवे इसकी जिम्मेदारी नहीं लेता। शायद यही रीज़न है कि लोग अपनी कीमती गुड्स को ट्रांसपोर्ट करने के लिए packers and movers services he book करते हैं। अगर आप भी अपने household goods को सेफली ट्रांसपोर्ट करना चाहते हैं तो हमें संपर्क करें packers and movers services book करने के लिए। हमारा नंबर है one eight double zero double one six eight seven eight. और अगर आपको हमारा ये video पसंद आया तो लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। धन्यवाद।